Hello guys, SK11 expert channel में आपका स्वागत करता हूं। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं यहां पर बात करने वाला हूं जो आपको यहां पर Syed Mushtaq Ali T twenty trophy का आज जो शाम में दूसरा मुकाबला आपको खेला जाता दिखेगा सर्विसेज वर्सेस विदर्भ के बीच में। तो गाइस ये मैच आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। दिल्ली हरियाणा वाला मैच रिस्की रहेगा, इसलिए मैं इसको कवर नहीं कर रहा हूँ। आप इस मैच को ना खेलें, आपके लिए रिस्की मैच रहेगा। और ये जो सर्विसेज विदर्भ वाला मैच रहेगा ये आपके लिए अच्छा रहेगा, इसलिए मैं यहाँ पर कवर कर रहा हूँ। और गाइस आप वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें, एकदम फुल एनालिसिस मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो चलिए गाइस मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। सीधे मैं आपको नोट्स पर लेके चलता हूँ। पहले हम सर्विसेज के बारे में बात कर लेते हैं अच्छे से। उनके उनके बारे में अगर हम बात करें, तीन मैचेस खेली है इस साल वो टीम, तीनों हारी है, कुछ खास नहीं कर पाई है, ध्यान रखिएगा। प्लेइंग इलेवन और बैटिंग ऑर्डर कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल सकती है सर्विसेज की। आप यहाँ पर देख लें, ओपन करेंगे रवि चौहान के साथ लखन सिंह, फिर आएंगे जी राहुल सिंह। गाइस जो इनके टॉप ऑर्डर्स के प्लेयर्स हैं जैसे कि लखन सिंह और जी राहुल सिंह, यही दोनों इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं क्योंकि यही दोनों अभी तक टूर्नामेंट में अच्छा कर पाए हैं। चौथे नंबर पर इनके कैप्टन आएंगे आर पालीवाल, जो कि अच्छा नहीं कर पाए हैं। पांचवें नंबर पर हथवाला, ये भी अच्छा नहीं कर पाए हैं। नकुल शर्मा भी बहुत ख़राब खेले हैं। पुलकित नारंग ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ऑलराउंडर है। आठवें नंबर पर आएंगे विकास यादव और फिर इनके तीन बॉलर्स रहेंगे पथियाना, मोहित कुमार और वरुण चौधरी। बॉलिंग में गाइज इनकी तरफ से मोहित कुमार सबसे अच्छे रहे। अभी मैं आपको नीचे स्टैट्स में बताने वाला हूं। चलिए अब हम स्टैट्स देखते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। ये बैटिंग परफॉर्मेंस आप देख लें, रवि चौहान के 43 रन तीन मैचेस में, लखन सिंह के 123, जी राहुल सिंह 136, आर पलिवार 35, हथवाला 36, नकुल शर्मा 8 और पुलकित नारंग और विकास यादव की एक एक इनिंग में ही बैटिंग आई है, जिसमें नारंग ने चार और विकास यादव ने तीन किए हैं। वहीं आप बॉलिंग परफॉर्मेंस देखेंगे तो यहाँ पर इनके लिए जो सबसे मेन बॉलर रहे हैं वो है एम कुमार। ग्यारह ओवर एक बॉल में इन्होंने 91 रन देके चार विकेट लिए। उसके अलावा भी चौधरी भी सेकेंड यानी इनके अच्छे बॉलर रहे हैं। उसके अलावा पाथियाना कुछ खास अभी तक नहीं कर पाए हैं। और गाइज बात करूँ तो नारंग ठीक है, उतने भी कुछ खास नहीं, लेकिन फिर भी नारंग और भी यादव ठीक ठाक से बॉलिंग यहाँ पर कर पाए। उसके अलावा जो इनके ओपनर है एल सिंह, जो कि ओपन करते हैं, पिछले मैच में इन्होंने तीन ओवर बॉलिंग भी की थी, तो ग्रैंड लीग के लिए कैप्टनसी की अच्छी ऑप्शन है गाइस, ध्यान रखिए। हो सकता है इस मैच में भी पार्ट टाइम ये बॉलिंग कर जाए। उसके अलावा गाइस आप देख सकते हैं कौन सा बॉलर किस तरह की बॉलिंग करता है, जैसे मैंने लिख दी है पाथियाना राइट मीडियम करते हैं और सभी का आप देख सकते हैं। भी चौधरी के बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं है गाइस। तो चलिए अब मैं आपको की और इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बता देता हूँ यहाँ पर सर्विसेज की तरफ से। तो इनके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे लखन सिंह, जी राहुल सिंह। उसके अलावा गाइस मैं बात करूँ पुलकित नारंग, विकास यादव, मोहित कुमार और वरुण चौधरी को आप मान सकते हैं। ये छः प्लेयर्स मैं रिकमेंड करूंगा। इन छः में से ही आप स्मॉल लीग में सिलेक्ट करें। ग्रैंड लीग में आप अगर रिस्क लेना चाहते हैं तो आप पथानिया पर रिस्क ले सकते हैं, अच्छा कर सकते हैं। इस बात का गाइज आप ध्यान रखें।
तो गाइस एक बार फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, लखन सिंह, लखन सिंह यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनते हैं, जी राहुल सिंह बनते हैं, पुलकित नारंग, विकास यादव और मोहित कुमार और वरुण चौधरी। इन्हीं छः में से आपको सिलेक्ट करने की कोशिश करनी है, ध्यान रखिए। आप चलिए दूसरी टीम पर चलते हैं, वो है विदर्भ की टीम। विदर्भ की टीम पर हम आते हैं। ये प्लेइंग इलेवन और बैटिंग ऑर्डर आपको देखने को मिल सकता है। ओपन करेंगे जितेश शर्मा के साथ अथर्व टेड, वन डाउन आएंगे सिद्धेश वाड, चौथे नंबर पर अक्षय वाडकर, पांचवें नंबर पर कार्नेवार, छठे नंबर पर मोहित राउत, सातवें नंबर पर अपूर्व वानखड़े, आठवें नंबर पर दलसन नालकंडे, नौवें नंबर पर यश ठाकुर, दसवें नंबर पर आदित्य ठाकरे और ग्यारहवें नंबर पर अक्षय वाखरे कैप्टन। इनके जो गाइस ये आपको प्लेइंग इलेवन और बैटिंग ऑर्डर विदर्भ की देखने को मिल सकती है। स्टैट्स पर चलते हैं, बैटिंग परफॉर्मेंस देखें। जितेश शर्मा ने तीन मैचों में 45 किए, अथर्व टेड ने 33, वाथ ने 78, सबसे हाईएस्ट यही है। अक्षय वाडकर एक इनिंग ही खेले, पिछला मैच खेले थे नौ, ए कार्नेवाल 31, एम राउत 12, पिछला मैच ही पहला ये खेले थे। ए वानखड़े 43 और नालकंडे 38। बॉलिंग परफॉर्मेंस देखेंगे तो नालकंडे सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर रहे हैं, दस विकेट इनके नाम है। उसके अलावा यश ठाकुर भी फॉर्म में आ रहे हैं, पहले मैच में कोई विकेट नहीं था लेकिन पिछले दो मैच में पांच विकेट ले चुके हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट बनते हैं। आदित्य ठाकरे पहला मैच खेले पिछला मैच जिसमें इन्होंने एक विकेट ली है। अक्षय वाखरे पहले मैच में इन्होंने तीन विकेट लिए थे, उसके बाद फ्लॉप रहे हैं। अक्षय कार्नेवाल कुछ खास नहीं कर पाए हैं और एम राउत ने पिछले मैच में एक ओवर डाला जिसमें उनको एक विकेट मिला। चलिए की प्लेयर्स और इंपॉर्टेंट प्लेयर्स मैं आपको विदर्भ की तरफ से बता देता हूँ। जितेश शर्मा इंपॉर्टेंट रहेंगे, अथर्व टेड भी इंपॉर्टेंट रहेंगे गाइस ग्रैंड लीग के हिसाब से, क्योंकि ओपन कर रहे हैं तो अच्छा कर सकते हैं। उसके अलावा सिद्धेश वाड सबसे इंपॉर्टेंट बैटिंग में, क्योंकि यही अच्छा कर रहे हैं। Akshay Karnewal important, Mohit Raut important, Dalshan Nalkande important और गाइज यहाँ पर अक्षय वाखरे, यश ठाकुर। तीन दो पाँच तीन आठ, आठ प्लेयर्स हैं। आप इन आठ में से छः या फिर सात सेलेक्ट कर सकते हैं विदर्भ की तरफ से। विदर्भ गाइज यहाँ पर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम रहेगी यहाँ पर सर्विसेज सर्विसेज के मुकाबले, तो आप विदर्भ के ज़्यादा प्लेयर्स लेने की कोशिश करें। अब चलिए गाइज फटाफट से हम टीम टीम डिस्कस कर लेते हैं लीग की। ग्रैंड लीग की टीम गाइज आप खुद से यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए हम फटाफट से यहाँ पर स्मॉल लीग की टीम डिस्कस करते हैं। विकेट कीपर सेक्शन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जितेश शर्मा ही आपके लिए अच्छा ऑप्शन है। उसके अलावा आपको लेना है तो अक्षय वाडकर को ग्रैंड लीग में ट्राई करें जो कि मिडल ऑर्डर में खेलेंगे और, और मैं किसी को रिकमेंड यहाँ पर नहीं करने वाला हूँ। बैटिंग सेक्शन पर अगर हम आए तो आर सिंह गहलवाल को मैं लूँगा। उसके अलावा ये जो जी सतीश है गाइस ये इंजर्ड हो गए थे, पिछला मैच नहीं खेले, तो मुझे नहीं लगता है इस मैच में भी खेलेंगे, तो आप इग्नोर करें। उसके अलावा गाइस मैं यहाँ पर लूँगा आर चौहान, कुछ खास नहीं कर पाए लेकिन ओपन कर रहे हैं, तो आप ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, मैं नहीं लूँगा। हम किसे लेंगे गाइस जो कि यहाँ पर टॉप स्कोरर है एल सिंह को। लखन सिंह हमारे लिए बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक है और ग्रैंड लीग की कैप्टनसी की भी बहुत अच्छी ऑप्शन। एस वाथ को लेंगे जो कि विदर्भ के हाईएस्ट स्कोरर है। आप यहाँ पर ए वानखरे को भी ले सकते हैं, ये नीचे आ रहे इसका आंसर मैं नहीं ले रहा हूँ, वैसे ये I P L भी खेल चुके हैं गाइस।
और ये अच्छे प्लेयर हैं। अगर ये बैटिंग में ऊपर आते हैं तो आपके लिए अच्छा कर सकते हैं। आप ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हैं, लेकिन ये स्मॉल लीग में मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। उनसे बेटर आप अथर्व टेड को ले सकते हैं, वो मेरे हिसाब से आपके लिए ज़्यादा बेटर यहाँ पर रहने वाले हैं। ऑलराउंडर सेक्शन की मैं यहाँ पर बात करूँ तो मैं गाइज यहाँ पर ज़्यादा प्लेयर्स आपको रिकमेंड नहीं करने वाला हूँ। एम राउत ही मैं यहाँ पर लेने वाला हूँ और मुझे कोई खास यहाँ पर ऑप्शन नहीं लग रहा है। यहाँ पर नितिन तनवर तो खेल ही नहीं रहे, तो आप इनको मत ही ट्राई करिएगा और कोई यहाँ पर अच्छी ऑप्शन नहीं है। मैं किसी को रिकमेंड नहीं करने वाला हूँ, सिर्फ एक एम राउत ही यहाँ पर सेफ है। बॉलिंग सेक्शन पर आते हैं, अक्षय वाखरे, उसके अलावा एम कुमार, अक्षय कार्निवाल और दर्शन नालकंडे, इन चारों को मैं जरूर लूँगा। विदर्भ की तरफ से कार्निवाल, नालकंडे और वाखरे को आपको लेना है। कार्निवाल ऑलराउंडर हैं तो बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। एम कुमार का भी हमने देखा है, मुकेश मोहित कुमार का बहुत अच्छे बॉलर है, हाईएस्ट विकेट टेकर है। उसके अलावा गाइस जो मैं अगला प्लेयर यहाँ पर लूँगा वो नारंग को लूँगा, जो कि टीम के ऑलराउंडर है। तो ये गाइस दस प्लेयर्स आपको अपनी टीम में रखने ही है और ये आपके लिए बेस्ट टीम बनती है, ध्यान रखिए। अब ग्यारहवां प्लेयर आपका कॉल है, आप सेफ जाना चाहे भी चौधरी को लें, लेकिन मैं इससे बेटर गाइज यहाँ पर भी यादव को रिकमेंड करूंगा, because ये थोड़ी सी बैटिंग भी मुझे करके देंगे और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करेंगे। और विदर्भ की यहाँ पर जो मिडल ऑर्डर है वो काफ़ी कमज़ोर है, इस कारण से मैं इनको ज़्यादा प्रेफर कर रहा हूँ। लेकिन आप भी चौधरी को भी ले सकते हैं, मैं भी यादव के साथ हूँ। उसके अलावा अगर आप विदर्भ किसी विदर्भ के बैट्समैन को लेना चाहते हैं तो अथर्व टेट को आप ट्राई करें, ना कि अप्रूव वानखड़े को। तो ध्यान रखिए गाइज, लास्ट प्लेयर का कॉल आपका है। मैं अभी के लिए यहाँ पर भी यादव के साथ जा रहा हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन की बात करूँ स्मॉल लीग की, तो कैप्टनसी के बेस्ट ऑप्शन दर्शन नालकंडे रहेंगे और वाइस कैप्टनसी की मैं आपको ऑप्शन दे देता हूँ। यहाँ पर अक्षय कार्निवाल रहेंगे जो कि पाँचवें नंबर पर, छठे नंबर पर आकर बैटिंग करें और बॉलिंग भी आपको मैक्सिमम तीन से चार ओवर देंगे। और गाइस सर्विसेज का भी यहाँ पर मिडिल ऑर्डर कमजोर है तो अच्छा कर सकते हैं इस मैच में। उसके अलावा जितेश शर्मा रहेंगे जो कि ओपन करेंगे और विकेट कीपिंग करेंगे, तो आप इनको कर सकते हैं। ये दोनों आपके लिए स्मॉल लीग के लिए रहेंगे गाइस। और गाइस थोड़ा अगर रिस्क लेना चाहते हैं तो एल सिंह को भी कर सकते हैं और आर सिंह को भी। एल सिंह और आर सिंह को तो ग्रैंड लीग में आपको जरूर ट्राई करना है, दोनों टीम टीम के सबसे मेन प्लेयर्स हैं। और गाइस बॉलिंग में आपको किसी को ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन करना है तो आप नरंग को करें जो कि ऑलराउंडर है, आप उनको कर सकते हैं और वाखरे को भी कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा गाइस, अभी के लिए मैं वाइस कैप्टनसी कार्निवाल को कर रहा हूँ, आप सेफ जाना चाहते हैं जितेश शर्मा को कर सकते हैं। ये हमारी स्मॉल लीग की अभी के लिए टीम बनती है। इसमें गाइज मैं डेफिनेटली चेंजेस कर सकता हूँ। तो फाइनल टीम अपडेट के लिए गाइज आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। यह हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर मैं आपको फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा। तो गाइज आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर दें, शेयर करना ना भूलें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें और आने वाली वीडियोज के लिए चैनल के साथ बने रहें। कमेंट करके बताना ना भूलें आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you.